आज में बना रहे हैं गार्लिक ब्रेप वो भी बगर इस्ट के मेदा हमें लेना है दो कप एक कप डाल दिया है दूसरा कप शूगर मैंने लिए एक टेबिल स्पून पिसी हुई घर की चीनी है आप पीस ले बेकिंग पॉडर वन टेबिल स्पून बेकिंग सोडा हाफ टी स्पून नमक हाफ टी स्पून पहले मिक्स करेंगे दही लेनी है अभी में हाफ कप ले रहे हैं अगर मुझे आगे जरूरत होगी तो में और भी ले सकती हूँ वह आपको बदाऊंगी में और दही थोड़ी खटी होनी चाहिए य हमें दही के साथ ही इसको गुंदना है पानी नहीं डालना है इसलिए मैं आप से कहा था कि अगर मुझे ज़्यादा जरूरत होगी तो मैं आपको बता दूंगी दही के बारे में मगर हाँ हमें जरूरत होगी क्योंकि हमें सॉफ्ट डो बनानी है कि देखें कि मेरा इतना सॉफ्ट है इस डोगों मैंने इसमें लगा है पूरा एक कब दही और एक टेबिल एक कब और एक टेबिल मेल्चित बटर चाला है मैंने भी एक टेबिल एक चम्मज दाला है अधा चम्मज मैंने ओट डाला है बटर है यह मैंने 7-8 मिनट है गुंद लिया है आटे को और आप इसे में रेस्ट करने के लिए रख रही हूं तक्रीबन 40 मिनट के लिए यह आटा हमारा तयार हो चुका है दो डेर चम्मज मैंने आपको चम्मज दिखाया है यह चम्मज ह डेर चम्मज हमारा लगा है बटर जो मेरा पिगला हुआ है यह लगा है और अब इसे में 40 मिनट के लिए रख रही है अच्छे से कवर करके रख दें कहीं सरेट है अच्छे सूख अर्व तक हमचा हुआ हम सबक Лिएटय करें 23 चाहिए वारफ सेंना अच्छा याइया क्वाला न हुआ ही है पर दो बनाएंगे कर दो बनाएंगे खाव करें जो बनाएंगे इसे इस तरह से हाथ से भी बड़ा कर सकें और इसे बेल कर भी बड़ा कर सकें जो आपको इजी नी लगे आप भो किजेंगे की बटर मैंने लिया थ्री टेविल स्पून की अब ने काट लिया यह भी बटर में मिलाते हैं और बड़र हमारा मेल्टेड है यह था कि तकरीब हैँ दो टेविल स्पून यह इसे मिक्स करना हमारा बटर जो है अन्सॉल्टेड है थोड़ा सा में इसमें नमक भी डालूगी ताकर टेस्ट रच्छा है यह जो हमारा बटर है और यह कार्लिक स्पोहंग डाल रहा है इसके पॉर अउग्हार नगरा में अउधस की डाल रही है करिम चार्ड्र या इसमें मेरी सेवाओ है इसमें दोह सेवाविड और देख सकते हैं में लिंक दे दूँगू आप इस जगह पर अगर चाहें तो मॉजलर चीज और चर्डर चीज डाल सकते हैं यह मैं डॉमिनो स्टाइल से बना रही है मगर थोड़ा सा अपना टेस्ट दे कर यह बहुत पसंद आएगा यह मैं बिलेक पेपर डाल लिए एक टुटकी चीली फिलेक यह भी जादे नहीं डाले तकरीबन एक पिंच के करीब है और इगान यह भी मैंने एक पिंच के करीब लिया है और हम पानी लेंगे इस तरीके दो पानी लेंगे और इस तरहां से आपस्ताइब किनारों पर लगा है ताकि यह हमारा खुलेगा नहीं है इसे इस तरह से दबा देगा अगर हम इसे प्रेस नहीं करेंगे तो यह खुल जाए जाएगा उल्टी छुरी लें सिर्व निशान लगाने इसे हमें काटना नहीं है अभी कार्लिक पेस हम उपर फिर लगाएंगे थोड़ा साम क्रीम मायोनीज लगाएं इसे जाएका बहुत अच्छा आएगा अगर आपके पास एक मायोनीज है तो आप अब भी इस्तेमाल कर सकती है वड़ा मेल्ड करें जो बटर के साथ यह बहुत अच्छा टेस्ट देगा इसे हम इस तरह से अब हमें इसे सिलो हीट के उपर तकरीबन पांच मिनट तलग एकी तरफ पकाना है इसमें मैं डाल रही हूं शेजवान चटनी दूसरा वाला में इस तरह से बना रही हूं कि देखें हमारा कितना डबल हो चुका अब इसे में पांच मिनट हो चुके अब मैं इसे टर्म करूंगी आप पलट दें इसको बड़े हिसा आराम से पल्टियागा अब इसे हम स्विस्ट धाफ के पांच मिनट पताएंगा यह मैंने दूसरा वाला बनाया और यह मैं डिफरेंट तरीके से बनाया इसमें मैंने शेजवान चटनी को इसमाल किया आप अपने पसंद के मताबिक बना सकते हैं इसको अच्छी तरह से फिंकर से कि खुल ना दिय अब इसकेपड में है किरीम मायोनीज लगा रही है इधर से भी हमें तकरीबन 4 मिनट हो चुके हैं इसे हम चेक कर लेते हैं इधर से इधर से इधर हमारा अच्छा है अब इसे हम इस तरीके से पड़े एत्याद के साथ करना ही काम इस तरह से पकड़ेंगे और इसको हम इस इस तरह से हम इसको सेखेंगे ताकि यह हर तरफ से सीख जाए और दूसरे वाले में आपको बताया है कि दूसरे वाले में मैंने शेजवान चटनी डाली है और यह जो मैंने बनाया है किरीम मायोनीस बहुत मज़ेगा बनता है जो लोग अंडा इस्तेमाल नहीं करते हैं यह पसंद नहीं यह मायोनीस इस तरह का वो यह बनाए और खाएं बहुत पसंद आएगा आपको इसे मेरा डतेता हैं कि अध्युक्त Calvin Amra अगकर यह भी खिर में हचनियों जना से में मैं यहां से भी सीख चुका है कि इसने में निकाल रही है इसी तरह से में दूसरा भी तैयार कर लेती हूं फिर मैं आपको दिखाती हूं अब मैं दूसरा तैयार कर रही हूं और वह मैं आपको बना कर दिखाती हूं कर दो कर दो